जी राहुक क्योंकि कुरूर ग्रह माना जाता है और राहुक की अगर खुद्रिश्टी किसी के उपर पढ़ जाए तो उस पर सही नहीं रहता है नकराद में प्रवा पढ़ता है लेकिन एक मंत्र ऐसा भी है जो राहुक का जबने से आर्थिक तंगी दूर हो सकती है और धन व ग्रहों में आठवा ग्रह जो राहु है वह कुरुड़क再见 की जदी क्रपा हो जाय तो मनुस्य यो है वहां धनवान बन सकता तो क्रपा होने से डमे का आर्धिक मजबुत हो परिवार में सांती होती है, कला नहीं होता है, और कभी भी एक्सिडेंट का योग नहीं बनता है, तो जगी आपका राहु कमजोड है, या आपकी कुंडली में राहु जो है वा गलत जगहों पर बठा हुआ है, राहु आपको अच्छा फल नहीं दे रहा है, तो इसके लिए क करना क्या है आपको, राहु के बीज मंतर का जाप करना, आप राहु के बीज मंतर का जाप करें, या वैदिक मंतर का जाप कर सकते हैं, या तांत्रिक मंतर का भी जाप जदी आप करें, ये तीनों में से कोई जाप, जदी आप राहु के लिए करते हैं, तो निश्चित रू समाप्त हो जागा जिन्दी आप व्यापार ही हैं व्यापार करते हैं तो निस्ची तुरूप से आपको व्यापार में लाव होगा